हलो दोस्तों अगर आप 2022 में B.A.D. करने की सोच रहे हैं और वो भी चंडीगड के गवर्मेंट स्कूल से तो इसके लिए आपको क्या करना होगा इसके लिए आपको एंट्रेंस एक्जाम देना होगा और वो एंट्रेंस एक्जाम के लिए आपको ओनलाइन एप्लिकेशन गई है 7 अगस्त 2022 संडे उसके बाद आपको application form की fees या registration form की fees भी बरनी होती है उसकी last date रखी गई है 9 अगस्त 2022 तो आपने registration और fees payment कर ली है उसके बाद आपको online application form बरना होता है जिसमें आपको अपने कुछ details बरनी होती है वो सब भरके जमा करने का last date रखा गया है 11 अगस्त इसके बाद क्या होगा देखिए आपको admit card दिया जाएगा 8 अगस्त 2022 को इस admit card की मदद से आप जो है exam दे सकते हैं exam देने के बाद आपका result आएगा उस result के base पे आपको B.A.D. की seats मिलेंगी या फिर B.A.D. में आपको admission मिल सकता है registration fees दे रखिए अगर आप general category से हैं तो registration fees 2400 रुपई अगर SCST PWD category में आते हैं तो 1200 रुपई हाँ अगर हम बात करें B.A.D. courses की तो यहाँ दे रखिए देखिए B.A.D. general category B.A.D. yoga या फिर B.A.D. special education तो जिसमें भी आपको B.A.D. करनी है उसके लिए आपको यह सारा का सारा process फोलो करना होगा वो आपके उपर है कि आपको general category yoga या B.A.D. special education वाले में admission लेना है तो दोस्तों इस वीडियो को आगे जादा से जादा शेयर कीजिए ताकि जो भी students चंडेगड से B.A.D. करना चाते हैं उन तक ये वीडियो समय से पहले पहुँच सके यानि कि last date से पहले पहुँच सके ऐसा नाओ कि last date निकल जाए तब वो ये वीडियो देख रहे हो तब वो registration में नहीं कर सकते आगे कुछ भी नहीं हो सकता उनका एक साल बरबाद ना हो जाए या फिर उन्हें चंडेगड के बाहर के college से फिर बेड़ ना करनी पड़े तो वीडियो अच्छी लगे हो वीडियो को लाइक कीजिए चैनल पर नहीं है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करनीजिए